तो अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, अपने घरों में खुश रहें, आबाद रहें। तो कौन कौन आ रहा है खाने यहाँ पर चिकन टिक्का बिरयानी? ओ ओ आप कैसे आ सकते हो? तो आपको मैं बताती हूँ कैसे बनाई है मैंने, तो आप बनाएं और खाएं। और इसकी रेसिपी जानने के लिए तो आपको चलना पड़ेगा किचन में। तो चलें व्यूअर्स, चलते हैं किचन में। और सबसे पहले आपको खा के तो दिखाएं हम, रायता है साथ साथ चिकन है, टिक्का बिरयानी। और यहाँ पर मज़े की जो बाइट है आप देख सकते हैं, राइस कैसे खिले हुए हैं माशाल्लाह से। हम्म अल्लाह की शान है जो हमारे लिए इतने इतने अच्छे खाने अल्लाह ताला ने पैदा किए, बनाए, चीज़ें बनाई जिसको हम खुद रेडी करके खाते हैं और हाथों में जायके दिए। और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। और चले व्यूअर्स चलते हैं किचन में। तो जी व्यूअर्स, सबसे पहले जो है हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पर हम जो बना रहे हैं टिक्का बिरयानी, तो यहाँ पर जो है हमारे पास नेशनल का जो है वो टिक्का चिकन टिक्का मसाला है। तो इसको हम, हमारे पास एक कटोरी दही है, तो दही के अंदर ये पूरा पैकेट हम ऐड कर देंगे। और चिकन मेरे पास पूरा वन के जी है, एक किलो। तो इसके अंदर हम जो है लेमन ऐड कर देंगे, लेमन का जूस। तो यहाँ पर एक जो है हमने पूरा रस वाला जो है लेमन लेना है इसके अंदर, वो हमने निचोड़ दिया। तो इस मसाले को जो है हम दही में जो है अच्छे से जो मिक्स कर लेंगे। तो व्यूअर्स, मैं आपके लिए बहुत ही आसान और मज़े की जो है वो रेसिपी लाती हूँ, ताकि आप हर एक टेस्ट कर सकें और इजीली घर बैठे बाज़ार का भी टेस्ट। और ये आपको मैं कह रही हूँ, बाज़ार से जो बिरयानी महंगी महंगी मज़े की ख़रीद के लाते हैं आप, उससे ज़्यादा टेस्ट आने वाला है। और अब जो है व्यूअर्स, हम जो है चिकन में इसको मसाले को और दही में इस जो मिक्स किया हुआ मसाला, इसमें हम जो है वो इसमें मिक्स कर देंगे। इसको मैरिनेट करके हम जो है वो रख देंगे। ये देख सकते हैं।
इसमें और कुछ नहीं जाएगा। तो बकाया जो है बिरयानी के लिए हम जो मसाला रेडी करेंगे, बकाया सारी चीज़ें जो है वो उसमें जाएंगी। तो ये मैरिनेट हो चुका है, इसको अब हम जो है वो आधे घंटे के लिए कम से कम रखेंगे। अगर आधे घंटे के लिए आप नहीं रख सकते तो इसको दस मिनट तो लाजमी रखें, ताकि इसके अंदर जो है मसाले वगैरह इसका टेस्ट टिक्का मसाले का चला जाए। तो व्यूअर्स यहाँ पर आधे घंटे के लिए मैं रेस्ट दूंगी चिकन को। तो जी व्यूअर्स, जब तक हो रहा है चिकन मैरिनेट, तो यहाँ पर मेरे पास एक किलो जो है वो चावल हैं। चावल मैंने अच्छे से जो है वो वॉश कर लिए हैं। तो यहाँ पर चावल आपने अच्छे वाले लेने हैं। तो पानी भी मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले चावल हम बॉईल करेंगे। मेरे पास थोड़ा सा लेमन है कट किया हुआ, और यहाँ पर जो है मेरे पास मिंट लीव है, यानी कि यहाँ पर पुदीने के चंद पत्ते हैं हमारे पास, और दो चम्मच हमारे पास खाने के चम्मच हैं नमक। तो यहाँ पर जो मेरे पास बादियान के फूल हैं थोड़े से, तो ये जो है चीज़ें हम व्यूअर्स ऐड कर देंगे इसके पानी के अंदर। तो यहाँ पर जो है वो हम जो पानी के अंदर ये सारी चीज़ें ऐड कर देंगे। तो इसको हम बॉयल आने तक वेट करेंगे। तो यहाँ पर व्यूअर्स पानी में आ गया बॉयल, तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे राइस ड्रेन करके। तो यहाँ पर व्यूअर्स राइस जो है वो हमने ऐड कर दी हैं इसके अंदर, और इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक इसमें जो है वो थोड़ा सा जो है वो कच्चापन रह जाए। तो आपको दिखाते हैं जब बॉयल होंगे। तो जी व्यूअर्स, जब तक चावल हो रहे हैं बॉयल, तो आपको मैं मसाले में क्या जाएगा वो दिखा दूं। यहाँ पर मेरे पास फ्रेश पुदीना है, तो यहाँ पर अदरक है, तो जूलियन साइज़ में काटी हुई है मैंने। यहाँ पर मेरे पास एक अदद लेमन है, चार अदद मेरे पास यहाँ पर हरी मिर्चें हैं, और यहाँ पर दो अदद टमाटर हैं, और यहाँ पर दो प्याज हैं हमारे पास, और यहाँ पर हमारे पास लहसुन का पानी है। लहसुन को हमने कूट के उसमें पानी डाल के उसको उसके जो पीसेस थे वो हमने निकाल दिए, छिलके वगैरह। तो यहाँ पर जो है एक चम्मच नमक है, दो चम्मच हमारा पानी में नमक गया, एक चम्मच हमारा मसाले में जाएगा, और जो हमने टिक्का मसाला लगाया है चिकन को उसमें तो थोड़ा सा उसमें भी नमक होता है। तो यहाँ पर जो है मेरे पास जो है दालचीनी के थोड़े से टुकड़े हैं, दो बड़ी इलायची हैं, दो ग्रीन इलायची हैं, थोड़े से लौंग है, यहाँ पर बादियान के फूल हैं, एक भर के टेबल स्पून मेरे पास यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च है, आधा चाय का चम्मच मेरे पास यहाँ पर ज़ीरा है, थोड़ी सी काली मिर्चें हैं, और आधा चाय का चम्मच मेरे पास यहाँ पर साबुत धनिया है। तो मसाला बनाना जो है वो स्टार्ट अभी करते हैं हम। पहले हम बॉईल कर लें राइस।
और यहाँ पर व्यूअर्स राइस जो हैं, चावल जो हैं वो बॉयल हो चुके हैं। तो एक कनी पे ये चावल रह चुके हैं। तो हम जो ये बिरयानी तह वाली बिरयानी बनाते हैं तो उसमें ये ऐसे ही चावल डलते हैं बॉयल होके, और इसमें थोड़ा सा कच्चापन हम रहने देंगे। तो बना इसको हम स्ट्रेन करके तो जो है वो रख देंगे साइड पे, पानी इसका निकाल के। तो हम रेडी करेंगे मसाला इसका। और यहाँ पर व्यूअर्स फ्लेम हम कर देंगे सबसे पहले ऑन। रेडी करने लगे हैं हम बिरयानी का मसाला। और एक कप भरकर यहाँ पर जाएगा ऑयल। और व्यूअर्स तेल थोड़ा सा गर्म हो चुका है, हम ऐड कर देंगे इसमें प्याज। प्याज हम जो है वो अच्छे से ब्राउन करेंगे, क्योंकि हमें थोड़ा सा जो है वो हम ब्राउन करके इसमें से निकालेंगे। तो मिलते हैं आपको ब्राउन करके। तो जी व्यूअर्स यहाँ पर प्याज जो है वो ब्राउन हो चुका है, हम हाफ जो है वो इससे निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर दिया था और जितने भी हमारे पास जो साबुत मसाले हैं वो है इसमें ऐड कर देंगे। जी व्यूअर्स यहाँ पर जितने भी साबुत मसाले थे हमने वो ऐड कर दिए इसमें। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे साथ ही मैरिनेट चिकन। तो जी व्यूअर्स फ्लेम हमने अभी ऑन नहीं करना, चिकन ऐड कर देंगे तो फिर हम बाद में ऑन करेंगे। ये देखें ये चला गया मैरिनेट चिकन। मैं ज़रा पतीली अच्छे से साफ़ कर लूँ। तो यहाँ पतीली भी अच्छे से जो मसाला लगा हुआ था वो हमने ऐड इसमें साफ़ करके ऐड कर लिया। अब हम करेंगे इसका फ्लेम ऑन। तो ये आप देख सकते हैं फ्लेम ऑन हो गया। चिकन जो है वो इसमें हम फ्राई करेंगे। अच्छा सा ज़रा इसका जो दही का पानी है वो ज़रा निकल आए और ये इसका कलर जो चिकन का चेंज हो जाए तब तक हम करेंगे इसको फ्राई। और इसको अच्छे से करेंगे हम दो मिनट के लिए फ्राई। और यहाँ पर व्यूअर्स मैंने थोड़ी थोड़ी जो चीज़ें हैं, हरी मिर्चें और अदरक और पुदीना और प्याज निकाल लिया था, ये हम डालेंगे दम पे। तो जी व्यूअर्स यहाँ पर हम ऐड कर देंगे इसमें जो नमक और जो कुटी हुई लाल मिर्च है वो चली गई। आप ऐसे ही फॉलो करते हुए ज़रूर बनाएं, बहुत ही टेस्टी बिरयानी बनती है ये, और आप बाज़ार की बिरयानी खाना भूल जाएंगे। साथ ही हम ऐड कर देंगे इसमें जो हमारे पास वेजी थे, जितने भी वेजी थे वो ऐड कर दिए।
कलरफुल बिरयानी मज़े की बनती है ऐसे। और ये सब चीज़ें डाल के हम मिक्स करके इसको जो है पाँच मिनट के लिए हम जो है इसके ऊपर ढक्कन दे के पकाएंगे इसको, ताकि चिकन अच्छे तरीके से गल जाए। तो व्यूअर्स, जब तक हो रहा है चिकन रेडी, आपने जो है फूड कलर मिक्स करके रख लेना है और दम की जो दम पे चीज़ें जाएंगी वो रेडी करके आपने पहले से रख लेनी है। तो चलते हैं चिकन की तरफ। पाँच मिनट हो चुके हैं। यहाँ पर व्यूअर्स पाँच मिनट के बाद कुछ यूँ नज़र आ रहा है और इसको अब हम पाँच मिनट के लिए जो फ्राई करेंगे, चिकन हो जाएगा डन। तो यहाँ पर व्यूअर्स चिकन हो गया है डन और ये आपने इस तरह की ग्रेवी जो है इसमें रहने देनी है, फिर ही जूसी बनेगी। और इसमें अब हमने हाफ चिकन और हाफ जो मसाला है वो अलग से निकाल लेना है। तो व्यूअर्स यहाँ पर जो मैंने हाफ मसाला और हाफ चिकन जो है वो अलग से निकाल लिया है। और यहाँ पर व्यूअर्स जो हमारे पास बॉइल्ड राइस हैं वो हाफ जो हैं हम इसमें ऐड कर देंगे। फ्लेम हम कर देंगे ऑफ, फ्लेम हमने ऑफ कर दिया। हाफ जो राइस है हम इसमें ऐड कर देंगे। जी व्यूअर्स यहाँ पर मैंने हाफ जो राइस है वो बिछा दिए हैं और ये देखें जो हाफ जो हमने मसाला निकाला था वो अच्छे से इसमें ऐड कर देंगे और इसके ऊपर जो हाफ वाले जो राइस हैं वो ऐड कर देंगे। यहाँ पर व्यूअर्स माशाल्लाह से आप देख सकते हैं मैंने दूसरी लेयर भी बिछा ली है और यहाँ पर मैंने प्याज, हरी मिर्चें, अदरक वगैरह और यहाँ पर पुदीना करके और हम इसमें ऐड करेंगे फूड कलर। और यहाँ पर व्यूअर्स दो से तीन जगह पे जो है वो हम ऐड कर देंगे इसमें फूड कलर। और तो जी व्यूअर्स यहाँ पर फूड कलर भी चला गया। अब हम इसको जो है दस मिनट के लिए लगा देंगे दम पर और मिलते हैं आपको प्लेटिंग करके, डिश आउट करके। हाँ हाँ और सुनते तो जाएं, मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को, जो नए मेरे व्यूअर्स हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ओके तो जी व्यूअर्स यहाँ पर दम हो चुका है और अब हम ढक्कन उठाते हैं। तो यहाँ पर जो है फाइनल जो है आपको लुक दिखाते हैं दम के बाद। माशाल्लाह से साइड से यूं करके हमेशा जो है आप दम जो खोला करें। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। मिलते हैं आपको प्लेटिंग करके।